जब से यूपी में डबल इंजिन की सरकार बनी है तब से यूपी में भी इस दिशा में तेजी से काम हो रहा है विशेश कर यूपी में जिस प्रकार कानून व्यवस्था की स्तिति सुधरी है उसे व्यापारियों का भरोसा लोटा है बिजनेस के लिए सही माहूल बना है बीते वर्षों में यहां की प्रशासनिक शमता और गवनन्स में भी सुधार आया है इसलिए आज जनता का विश्वास योगी जी की सरकार पर है और जैसे उद्योग जगत के साथी अपने अनुभव के आधार पर अभी उत्तर प्रदेश की सराणा कर रहे थे मैं सांसत के नाते अपने अनुभव बताता हूँ कभी हमने कोई उत्तर प्रदेश के अडिमिस्ट्रेशन से निकर से नहीं देखा था कभी मुख्यमंत्रियों की मीटिंगों में लोग आया करते थे तो वहां के एजन्डा कुछ अलग होते थे लेकिन एक सांसत के रुप में जब मैं यहां काम करने लगा तो मेरा विश्वास अनेक गुना बढ़ गया कि उत्तर प्रदेश क्या बिरोक्रसी उत्तर प्रदेश के अड्मिस्ट्रेशन में वो ताकत है जो देश उनके पाथ चाहता है जो बात उद्द्योग जगत के लोग कह रहे थे एक सांसत कहनाते मैंने स्वयम ने इस सामर्थ को अनुभव किया है और इसलिए मैं यहां सरकार के सभी बिरोक्रस सरकार के छोटे मटे हर व्यक्ति को यह जो मिजाज उनका मना इसके लिए बढ़ाई देता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ साथियों आज यूपी की जनता ने 37 साल बाद किसी सरकार को फिर से सत्ता में वापस लाकर अपनी सेवे का जिम्मदारी सौपी है साथियों उत्तर प्रदेश में भारत की पांचवे छठे हिस्से की आबादी रहती है यानि यूपी के एक व्यक्ति के बहतरी भारत के हर छठे व्यक्ति के बहतरी होगा मेरा विश्वास है कि यूपी ही है जो 21 सदी में भारत की ग्रोर स्टोरी को मोमेंटम देगा और इसी दस वर्ष को आप देख लीजिए एक उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान का बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बनने वाला है जी ये दस वर्ष आपको दिखाई देगा जहां परिश्णम की पराकस्टा करने वाले लोग हो जिस प्रदेश में देश की कुल आबादी का सोला प्रतिशत से अधिक कंजुमर बेज हो जहां पांच लाग से अधिक आबादी वाले एक दरजन से जादा शेहर हो जहां हर जीले का अपना कोई न कोई खास प्रोड़क्ट हो जहां इतनी बड़ी संख्या में MSM इस हो लगूत्योग हो जहां अलग-अलग मौसमों में अलग-अलग क्रशी उत्पादों अनाज फल सबजियों की बहार हो जिस प्रदेश को गंगा, यमुना, सर्यू समेथ अनेक नदियों का आशिरवाद प्राफ्त हो ऐसे यूपी को तेज विकास से भला कौन रोप सकता है